तैत्तिरीय उपनिषद। तैत्तिरीय उपनिषद उपनिषदों की श्रृंखला में ईश, केन, कठ, प्रश्न, मुंडक और मांडुक्य, इन छह उपनिषदों को पढ़ लेने के बाद में सातवें क्रम पर है। तैत्तिरीय उपनिषद बाकी उपनिषदों से थोड़ी अलग है। क्यों अलग है? एक प्रश्न भी संभवतः कल या परसों हमारे पास आया था कि सभी उपनिषदों में लगभग एक ही चर्चा है, ब्रह्म, ईश्वर, ब्रह्म, ईश्वर, मोक्ष, यही चर्चा लगातार चलती जा रही है। ऐसे में प्रश्न उठता है, क्या ग्यारह की ग्यारह उपनिषदें जो हम पढ़ेंगे उन सब में यही है? और यही एक बात है तो बार-बार हम एक ही बात का पिष्ट पेषण क्यों करें? पिष्ट पेषण अर्थात जैसे आटे को बार-बार पीसना, एक ही बात इतनी बार क्यों पढ़ी जाए? क्या हर उपनिषद में कोई नई, कोई अलग बात नहीं है? वैसे तो हर उपनिषद का एक नया विषय है, अलग विषय है। ईशोपनिषद का मुख्य केंद्र बिंदु ईश्वर है। केनोपनिषद का मुख्य केंद्र बिंदु मेरी दृष्टि से संसार को समझना है कि ये क्यों बना, किसने बनाया। मैं अपने अहंकार में ही न डूब जाऊँ, इसे बचाना केनोपनिषद का काम है। कठोपनिषद समझाती है जीवन के एक एक पड़ाव को लेकर के कि हम कैसे पूरी तरह से दुखों से छूट सकते हैं। इसी तरह से हर उपनिषद एक अलग दृष्टिकोण से चर्चा करती है। प्रश्नोपनिषद में तो छह अलग-अलग प्रश्नों में हमारे शरीर की पूरी जानकारी भी सम्मिलित है। लेकिन जो उपनिषद अभी हम पढ़ने जा रहे हैं, तैत्तिरीय उपनिषद, ये इन सभी उपनिषदों से थोड़ी हट करके है। तैत्तिरीय उपनिषद अलग-अलग वल्लियों में बटी हुई है, जैसे शिक्षाध्याय वल्ली, ब्रह्मवल्ली, आनंदवल्ली, ऐसे करके ये उपनिषद कई भागों में विभक्त है, विभाजित है। और इस उपनिषद का सबसे पहला ही पड़ाव है जिसे हम शिक्षाध्याय वल्ली कहते हैं, जिसमें आपको बाकी उपनिषदों की चर्चाओं से हटकर के एक अलग चर्चा मिलेगी। शिक्षा व्यवस्था हमारी किस तरह से आगे बढ़े। हम लोग जो जीवन को जन्म से ही सीखना प्रारंभ कर देते हैं, हमारे सीखने की प्रक्रिया क्या हो। शिक्षाध्याय वल्ली का अर्थ ही है कि हम जन्म से कैसे सीखें, कैसे अपने अध्ययन को आगे बढ़ाएँ, क्या-क्या उसमें सीखना होगा, क्या-क्या सावधानियाँ रखनी होंगी। आइए प्रारंभ करते हैं इस उपनिषद को।
पहला अध्याय शिक्षाध्याय वल्ली और उसका सबसे पहला अनुवाक। पहला ही प्रकरण प्रारंभ होता है सत्यार्थ प्रकाश के एक भूमिका रूप मंत्र से। ऋषि दयानंद सरस्वती जी ने भी सत्यार्थ प्रकाश के प्रारंभ में यही मंत्र दिया है। ओम शम नो मित्रः शम वरुणः शम नो भवत्वर्यमा शम न इंद्रो बृहस्पतिः शम नो विष्णुरुक्रमः नमो ब्रह्मणे नमस्ते वायु त्वामेव प्रत्यक्षं ब्रह्मासि, क्षमा कीजिए, त्वमेव प्रत्यक्षं ब्रह्मासि त्वामेव प्रत्यक्षं ब्रह्म वदिष्यामि ऋतं वदिष्यामि सत्यं वदिष्यामि तन्मामवतु तद्वक्तारमवतु अवतु माम अवतु वक्तारम। ओम शांति शांति शांति। इस मंत्र से ये उपनिषद प्रारंभ होती है। सत्यार्थ प्रकाश के प्रारंभ में भी ऋषि ने यही मंत्र लिखा है, भूमिका स्वरूप। क्यों लिखा है वो इसके अर्थ से पता चल जाएगा। ऋषि दयानंद सरस्वती जी कहते हैं जब भी किसी ग्रंथ का प्रारंभ किया जाए तो जिस तरह के एक तरह से हमारे यहाँ तो उसको शांतिकरण कहते हैं, लेकिन पौराणिक जगत में उसे मंगलाचरण कहते हैं। वो जिस तरह का मंगलाचरण करते हैं ऋषि उस तरह का मंगलाचरण नहीं मानते। वो कहते हैं कि किसी भी शास्त्र के प्रारंभ में मंगलाचरण करना चाहिए, उससे होता क्या है, मंगल होता है। तो ऋषि कहते हैं कि शास्त्र के प्रारंभ में ही मंगल क्यों हो, मंगल तो बीच में भी होना चाहिए, मंगल तो अंत में भी होना चाहिए, मंगल तो शास्त्र की हर एक पंक्ति में होना चाहिए। इसलिए वो किसी प्रकार का ऐसा मंगलाचरण नहीं करते हैं जो शिव पार्वती, जो ब्रह्मा विष्णु इत्यादि से संबंधित हो, बल्कि उनका मंगलाचरण वेद के किसी मंत्र से होता है। पूरे शास्त्र में फिर वेद के मंत्र हर स्थान पर आते हैं। उनका मंगलाचरण शास्त्र की किसी पंक्ति से होता है या अथ शब्द से होता है। और वो मंगलाचरण भी ऐसा मंगलाचरण नहीं होता कि हम कुछ ना करें और अपने आप ठीक होता चला जाए, बल्कि वो वेद को एक एक पन्ने पर रखते हैं। और ऐसा ही एक मंत्र, एक पंक्ति तैत्तिरीयोपनिषद में लिखी है, ओम शम नो मित्रः। परमेश्वर हमारे लिए सुखदाई हो, हमारे कर्म ऐसे हों, हमारा पुरुषार्थ इतना हो कि परमेश्वर बाधित हो जाए कि वो हमें अच्छे फल ही दे। हमारे कर्मों का फल हमारे कर्मों पर निर्भर करता है ना, तो हमारे कर्म इतने अच्छे हों कि परमेश्वर हमारे लिए कल्याणकारी बन जाए। ओम हे परमेश्वर, शम कल्याणकारी हो, न हमारे लिए, मित्र। मित्र के दो अर्थ होते हैं। मित्र परमेश्वर का नाम है, मित्र सूर्य का भी नाम है। पर सूर्य के लिए एक और शब्द आएगा यहां पर, अर्यमा।
एक शब्द छोड़कर के अगला शब्द अर्यमा सूर्य के लिए ही। कहा शमनो मित्रः शम वरुणः। वरुण अर्थात राजा को वरुण कहा जाता है, क्योंकि वरुण शब्द का अर्थ होता है वर्णीय, जिसे हम चुनते हैं, जिसका हम चुनाव करते हैं, जो हमें पसंद होता है, जो सर्वाधिक योग्य होता है, उसे वरुण कहा जाता है। और इसीलिए राजा को भी वरुण कहते हैं। तो कह रहे हैं कि राजा जो समस्त संसार का राजा है परमेश्वर, ऐसा परमेश्वर ही हमारे लिए कल्याणकारी हो। यानी वह परमेश्वर जो सबका मित्र है, वह परमेश्वर जो सबके हित की बात चाहता है, लेकिन कर्मानुसार, वह परमेश्वर हमारे लिए कल्याणकारी हो। शम वरुण, जो वरुण अर्थात राजा परमेश्वर है, जब वो राजा की दृष्टि से हमारे सामने आता है, मित्र नहीं, अब वो राजा है, तब वह राजा परमेश्वर भी हमारे लिए कल्याणकारी हो। और कहा शमनो भवतु अर्यमा। अर्यमा सूर्य को भी कहा जाता है। अर्यमा परमेश्वर के तो सारे ही नाम हैं इनमें से, बृहस्पति, विष्णु, ब्रह्म, ये सब परमेश्वर के नाम हैं। लेकिन अर्यमा सूर्य को भी कहते हैं। सूर्य जो कि प्रकृति में प्रकाश देता है, वो भी हमारे लिए कल्याणकारी हो। और अर्यमा अर्थात जो परमेश्वर है, परमेश्वर का जो अर्यमा स्वरूप है, परमेश्वर को अर्यमा क्यों कहा जाता है? क्योंकि अर्यमा का अर्थ होता है निरंतर आगे बढ़ते रहने वाला, ऋगतौ धातु से बना है, लगातार जो आगे बढ़ता रहे, संसार को आगे बढ़ाता रहे, हमारे जीवन को आगे बढ़ाता रहे, ऐसा परमेश्वर हमारे लिए कल्याणकारी हो। शमन इंद्रो बृहस्पति ही, हमारे लिए इंद्र और बृहस्पति, इंद्र फिर परमेश्वरीयशाली राजा को कहा जाता है, वह परमेश्वरीयशाली ईश्वर हमारे लिए कल्याणकारी हो। वह बृहस्पति, वह वेद वाणी का स्वामी परमेश्वर हमारे लिए कल्याणकारी हो। शमनो विष्णु उरुक्रमः, वह विष्णु अर्थात सर्वव्यापक परमेश्वर जो उरुक्रम है, अर्थात जिसका पराक्रम सर्वाधिक है, जो सर्वाधिक बलशाली है, ऐसा उरुक्रम, उरुक्रम अर्थात जो कभी कदम पीछे नहीं हटाता, अगर कहीं युद्ध हो तो जो सदैव आगे बढ़ता चला जाता है, उरुक्रम सदैव आगे की ओर क्रमण करने वाला, बढ़ता चले जाने वाला, ऐसा वह परमेश्वर हमारे लिए कल्याणकारी हो। नमो ब्रह्मणे, हम ऐसे उस ब्रह्म को नमस्कार करते हैं, ब्रह्म की वेद विद्या को नमस्कार करते हैं। नमस्ते वायु, हे वायु अर्थात हे गतिशील परमेश्वर, वायु पृथ्वी में रहने वाली वायु को भी वायु स्पष्ट रूप से कहा है।
लेकिन यहाँ पर वायु शब्द, सारे नाम परमेश्वर के हैं। यहाँ पर यहाँ पर प्रकृति की किसी तत्व की चर्चा नहीं है, सब नाम परमेश्वर के हैं। नमस्ते वायु, हे वायु रूपी परमेश्वर, अर्थात वाती, हे सदैव बहते रहने बहते रहने वाले परमेश्वर, आपको प्रणाम। त्वम एव प्रत्यक्षम ब्रह्म असि, तुम ही प्रत्यक्ष ब्रह्म हो, और कोई प्रत्यक्ष ब्रह्म नहीं है। ये जितने नाम लिखे हैं ना, मित्र, वरुण, अर्यमा, इंद्र, बृहस्पति, विष्णु, ये सारे के सारे छह के छह नाम परमेश्वर के लिए हैं, क्योंकि आगे पंक्ति लिखी है ना, त्वम एव प्रत्यक्षम ब्रह्म असि, तुम ही प्रत्यक्ष ब्रह्म हो। यानी वायु बहने वाली जिससे हम श्वास ले रहे हैं वो ब्रह्म तो नहीं हो सकती, वो जो सूर्य चमक रहा है वो ब्रह्म तो नहीं हो सकता, वरुण पानी को भी कहते हैं, ब्रह्म तो नहीं हो सकता। इसलिए चाहे मित्र हो, चाहे वरुण हो, चाहे अर्यमा हो, चाहे इंद्र और बृहस्पति हो, ये सब के सब परमेश्वर के नाम हैं। और जिनके लिए आगे कह रहे हैं त्वम एवं प्रत्यक्षम ब्रह्मासि, आप ही हमारे लिए प्रत्यक्ष ब्रह्म हो। और क्यों प्रत्यक्ष ब्रह्म लिखा है? क्योंकि जितने नाम यहाँ गिनाए गए हैं ये सारे के सारे नाम प्रकृति में स्पष्टतया झलक रहे हैं। जैसे हमारे आसपास के मित्र, हमारे आसपास के मित्रता की दृष्टि से हम परमेश्वर को समझ सकते हैं कि अगर कोई सामान्य सा मित्र हमारा थोड़ा सहयोगी बनता है तो जो परमेश्वर सबका मित्र है वो कितना बड़ा सहयोगी होगा। तो परमेश्वर का जो मित्रता वाला रूप है ना, वो हमारे लिए बिल्कुल प्रत्यक्ष है। एक मित्र क्या करता है? एक मित्र हमें दुखों से दूर रखता है, एक मित्र हमें दुर्गुणों से दूर रखता है। श्लोक भी है, पापा निवारयति योजयते हिताय, गुह्यम निगूहति गुणान प्रकटी करोति, आपद गतम च न जहाति ददाति काले, सन्मित्र लक्षणमिदम प्रवदंति संतः। एक मित्र का काम होता है कि कभी भी आपत्ति में साथ न छोड़े। एक मित्र का कर्तव्य होता है कि वो सदैव हमें बुराइयों से दूर करता रहे। एक मित्र का कर्तव्य होता है कि हम हमारी बुरी बातों को आम जन से छुपाए, लेकिन मुझे बताए कि मुझमें ये कमी है। ये सारी बातें परमेश्वर में भी तो हैं। परमेश्वर हमें बुराइयों से बचाता है। हमारे अंतःकरण में एक आवाज आती है गलत करते हुए। जब हम कुछ अच्छा करते हैं तो हमारे भीतर से एक प्रसन्नता आती है कि हम सही कर रहे हैं। इससे बड़ा मित्र और कौन होगा जो हमारे अंदर सदैव साथ में है। तो परमेश्वर का मित्रता स्वरूप एकदम प्रत्यक्ष है। परमेश्वर का वर्णीय स्वरूप, परमेश्वर ही सर्वाधिक योग्य है, परमेश्वर ही हमारे लिए सबसे बड़ा राजा है। परमेश्वर का ये स्वरूप भी तो।
फिर आगे देखते हैं अर्यमा। अर्यमा अर्थात गतिशील स्वरूप। संसार कभी रुक नहीं रहा, हमारा जन्म भी लगातार होता जा रहा है, परमेश्वर हमसे अवसर नहीं छीन रहा है, परमेश्वर हमें रोक नहीं रहा है कि बस इतना ही, इससे अधिक और जन्म नहीं दूँगा। परमेश्वर हमारी गलतियाँ माफ करता है। तो ये सारे स्वरूप परमेश्वर का इंद्र स्वरूप, परमेश्वर का बृहस्पति अर्थात जानकारी को आगे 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 फॉरवर्ड करने वाला, वेद विद्या को देने वाला, सर्वत्र व्यापक परमेश्वर, ये सारे सारे स्वरूप परमेश्वर के प्रत्यक्ष हैं हमारे लिए। हम इनको कई स्थानों पर देख सकते हैं। इसलिए कहा कि त्वमेव प्रत्यक्षम ब्रह्म असि, और फिर कहा त्वाम एव प्रत्यक्षम ब्रह्म वदिष्यामि, और मैं आपको ही प्रत्यक्ष ब्रह्म कहूँगा। इस पंक्ति का एक महत्व यह है कि ऋषि जब किसी गायत्री आदि मंत्र का अर्थ करते हुए नीचे एक पंक्ति लिख देते हैं, वो तो हिरण्यगर्भ इस मंत्र का अर्थ करते हुए भी नीचे एक पंक्ति लिखते हैं, अर्थात जो ऐसा ब्रह्म परमेश्वर है उसी की उपासना करनी योग्य है, अन्य किसी की नहीं। इसको छोड़ करके किसी को भगवान मान करके उसकी उपासना नहीं की जा सकती। और ये पंक्ति ऋषि दयानंद सरस्वती जी को कहाँ से मिली? यहाँ लिखी है, त्वाम एव प्रत्यक्षम ब्रह्म वदिष्यामि, मैं तुमको ही, यहाँ एव शब्द लिखा है, एव माने ही, मैं तुम्हें ही प्रत्यक्ष ब्रह्म कहूँगा। यूँ मेरे सामने बहुत सारी वस्तुएँ हैं, नदी नाले हैं, पत्थर हैं, बड़े बड़े पहाड़ हैं, बहुत कुछ है जिसको भगवान कहा जा सकता है, और लोगों ने कहा भी है। लोगों ने हर आश्चर्यजनक वस्तु देख करके उसे भगवान मान लिया है। उन्होंने तो बरसात में रात को कड़कती बिजली, उसे ही भगवान मान लिया। वो तो उससे ही प्रार्थना करने लगे कि हम पर कोई दया रखो, हम पर आपत्ति मत लाना। उन्होंने तो बरसते हुए पानी से भी यही प्रार्थनाएँ की, हमारी सुरक्षा करो, उसे भी भगवान मान लिया। उन्होंने तो हवा, पानी, अग्नि सबको भगवान माना। लेकिन ऋषि कह रहे हैं त्वाम एव प्रत्यक्षम वदिष्यामि, प्रत्यक्षम ब्रह्म वदिष्यामि, कि ये भाई मेरी पंक्ति नहीं है, ये शास्त्र कह रहे हैं कि मैं तुम्हें ही प्रत्यक्ष ब्रह्म कहूँगा, मैं और किसी को प्रत्यक्ष ब्रह्म नहीं मानूँगा। त्वामेव प्रत्यक्षम ब्रह्म वदिष्यामि। फिर आगे कहते हैं ऋतम वदिष्यामि। ऋतम वदिष्यामि अर्थात बिल्कुल सत्य कहूँगा, तुम्हें ही मैं ऐसा अस्तित्व मानूँगा जो अस्तित्व कभी समाप्त नहीं होता है। यहाँ ऋत शब्द का अर्थ है जिसका कभी कोई अंत ना हो, जो सदैव एक रस हो, उसे ऋत कहते हैं।
मने बहुत सारी चीजें जिसे हम अनादि कह सकते हैं, बहुत सारी चीजें हैं जिसे हम अनंत कह सकते हैं, पर उपनिषद क्या कह रही है? नहीं, ऋतम वदिष्यामि, मैं बिल्कुल सत्य कहूँगा। और कैसा सत्य कहूँगा? जो कभी बदलता नहीं है। मैं आपके बारे में ये कहूँगा कि आप कभी नहीं बदलते हो। त्वाम एव ऋतम वदिष्यामि सत्यम वदिष्यामि, मैं जो कहूँगा वो ऋत कहूँगा। ऋत अर्थात जो कभी नहीं बदलता बस उसे ही कहूँगा, और नहीं बदलने वाले आप हैं, जिसमें कभी कोई परिवर्तन नहीं होता। ऋतम वदिष्यामि। फिर कहते हैं सत्यम वदिष्यामि। ऐसी ये जो तुच्छ वाणी है मेरी, जो आज कुछ और कहती है कल कुछ और कहती है, जो आज कह रही है उसका विरोधी कल कहेगी और दोनों बातें सही हो जाएँगी। ऐसा ही होता है, वाणी से बोला गया कंडीशनली सत्य होता है और इसी को सत्य कहा जाता है, और जो कभी ना बदले उसे ऋत कहा जाता है। तो पहले का ऋतम वदिष्यामि, मैं वो बोलूँगा जो कभी न बदले, अपरिवर्तनीय हो, सदैव हो। और दूसरी बात सत्यम वदिष्यामि, इस वाणी से भी मैं सत्य ही कहूँगा। और बड़ा सत्य इस समय यह है कि आप ही परमेश्वर हैं, आपके अतिरिक्त मैं और किसी को परमेश्वर नहीं मानूँगा, ब्रह्म नहीं मानूँगा। फिर कहा तन माम अवतु, ऐसे वह परमेश्वर मेरी सुरक्षा करे। ऐसा नहीं है कि सुरक्षा करे तब ही सुरक्षा करेंगे, लेकिन ऐसे परमेश्वर हमारी सुरक्षा करें, ये कहने से हम परमेश्वर को अपने से उच्च श्रेणी का, हम अपने से योग्य, अपने से बड़ा मान लेते हैं। नहीं तो अहंकार तो हमारे मन में कूट कूट कर भरा पड़ा है। छोटी सी बात पर अहंकार आ जाता है। किसी के बाल सुंदर हो, तनिक घने हो, उसी से अहंकार आ जाता है। किसी की चमड़ी जरा सी गोरी हो तो उसी से अहंकार आ जाता है। किसी की भुजाओं में थोड़ा बल आ जाए, वो यही कहता है कि मैं दूसरे की याचना क्यों करूँ, सबसे बड़ा बलवान तो मैं। इसलिए कहते हैं नहीं, तन माम अवतु, ऐसे वह परमेश्वर मेरी सुरक्षा करें। यानी हाँ, वो मेरे से बड़े हैं, मैं उनकी सुरक्षा में हूँ, ये हृदय से स्वीकार करना, यही इस पंक्ति का उद्देश्य है। परमेश्वर तो सदैव ही सुरक्षा करेंगे। तद्वक्तारम अवतु, ये पंक्ति भी बड़ी महत्वपूर्ण है। कह रहे तद्वक्तारम, उस ब्रह्म को जो लोग हमें बताते हैं, उसके बारे में जो लोग कथा करते हैं, उसके बारे में जो लोग प्रवचन करते हैं, तद्वक्तारम, उस ब्रह्म को के जो वक्ता हैं जितने, जैसे संन्यासी हैं, साधु हैं, आचार्य हैं, गुरु हैं, जो भी उसके वक्ता हैं, उसके बारे में बताते हैं। अभी हम जो मांडुक्य उपनिषद पढ़कर आए हैं, मुंडक उपनिषद पढ़ करके आए हैं, उनमें भी यही चर्चा थी कि जो परमेश्वर के बारे में अच्छे से बताए उसे ढूंढिए, उसी के पास जाइए।
ब्रह्मविद के पास जाइए, वो ब्रह्मविद आपको सही मार्ग दिखा सकता है। लेकिन वो ब्रह्मविद सुरक्षित रहे तो अपने साथ साथ उसकी भी सुरक्षा की कामना की जा रही है कि तन्माम अवतु तद्वक्तारम अवतु। वह परमेश्वर मेरी सुरक्षा करे और तद्वक्तारम, उस ब्रह्म को बताने वाले साधु संन्यासी की भी सुरक्षा करे। तद्वक्तारम अवतु, कह रहे हैं अवतु माम अवतु वक्तारम। फिर कह रहे हैं मेरी सुरक्षा करे, फिर अपनी सुरक्षा की प्रार्थना कर रहे हैं। कहते हैं द्विर्बद्धम सुबद्धम भवति। शास्त्र का एक नियम है, शास्त्र में अगर कोई बात दो बार बताई जाए तो एक तो कहते हैं पुनरुक्ति होती है, लेकिन सदैव पुनरुक्ति नहीं होती। कई बार उसका उद्देश्य होता है, जो कि मैंने अभी आपके सामने एक पंक्ति बोली, द्विर्बद्धम सुबद्धम भवति, अर्थात जो दो बार बांधा जाता है वो थोड़ा मजबूती से बंध जाता है, सुबद्ध हो जाता है। आपने एक बार बांधा, बंध गया, पर संशय है बंधा कि नहीं बंधा, फिर दूसरी बार बांधा, संशय दूर हो जाता है, हाँ अब अच्छे से बंध गया है, अब नहीं खुलेगा। तो द्विर्बद्धम सुबद्धम भवति। इसी तरह से शास्त्र में कई बार कुछ बातें दो दो बार कही गई होती हैं। उनका उद्देश्य पुनरुक्ति करना नहीं होता, उनका उद्देश्य होता है कि वो बात बड़ी महत्वपूर्ण है, वो बात आधारभूत बातें हैं। जितनी बातें बेसिक होंगी, आधारभूत होंगी, मौलिक होंगी, उनको शास्त्र दो बार दोहराता है। और जीवित रहना, सुरक्षित रहना, ये एक मौलिक बात है, ये एक आधारभूत बात है, इस पर मेरा जीवन खड़ा हुआ है, इसलिए दो बार द्विर्बद्धम, दो बार बांधा गया। पहले तन्माम अवतु, दूस, दूसरी बार कहा गया अवतु माम, तत् माम अवतु, अवतु माम। अच्छा, दोनों में एक और अंतर है, वाक्य के लिखने का अंतर है। पहले वाक्य में लिखा गया तत् माम अवतु, दूसरे वाक्य में लिखा गया अवतु माम। अंतर क्या है दोनों में? एक में मेरा महत्व है, एक में परमेश्वर का या सुरक्षा का महत्व है। जैसे मैं किसी वाक्य में क्रिया पहले लिखूं और कर्ता बाद में लिखूं या कर्म बाद में लिखूं तो उस वाक्य का अर्थ बदल जाएगा। जैसे मैं तुम्हें देख लूँगा, और दूसरी बात मैं देख लूँगा तुम्हें। मैं खाना खाऊँगा, मैं खाऊँगा खाना।
मैं खाना खाऊँगा, मैं खाने, खाना महत्वपूर्ण है, मैं खाना खाऊँगा, मुझे भूख लगी है, मतलब मेरा पेट खाना मांग रहा है। और दूसरे में मैं खाऊँगा खाना, कोई पूछ रहा है खाओगे कि नहीं खाओगे, खाओगे कि नहीं खाओगे, बात खाने की नहीं है, मतलब भोजन की नहीं है, भोजन खाओगे कि नहीं खाओगे, भोजन के बारे में नहीं पूछ रहे, वो खाओगे कि नहीं खाओगे। जब खाओगे तब भोजन ही खाओगे, पर यह बताइए खाओगे कि नहीं खाओगे। ये तो हमें पता है कि जब खाओगे तब भोजन ही खाओगे और कुछ नहीं खाओगे। जैसे कोई व्यक्ति मान लीजिए आजकल बड़ा ट्रेंड है बाहर का बना हुआ भोजन खाना, होटल्स का बना हुआ भोजन खाना, बर्गर पिज्जा खाना बड़ा शौक है। मान लीजिए कोई पूछे गृहिणी घर पर, घर में खाना बना है खाओगे? मैं घर का खाना ही खाऊँगा। अब घर का खाना ही खाऊँगा का मतलब है कि घर के खाने पर दबाव डाला जा रहा है कि खाऊँगा तो मैं जरूर, पर तुम्हारा प्रश्न है कि बाहर का कि घर का, तो मैं घर का खाऊँगा, तो मैं घर का खाना खाऊँगा। तो जो बात पहले बोली गई है वो मुख्य होती है, मैं घर का खाना खाऊँगा। और जो बात बाद में बोली गई है वो गौण हो जाती है। लेकिन अगर खाऊँगा शब्द को पहले डाल दे तो वो पूछ रही खाओगे कि नहीं घर का खाना, खाओगे कि नहीं घर का खाना, तो वो पूछ रहे खाओगे कि नहीं खाओगे, ये नहीं पता चल रहा कि आप खाएँगे या नहीं। जब भी खाएँगे तब घर में ही खाएँगे, पर ये तो पता चले अभी खाएँगे कि नहीं, तो वो कहता है अरे मैं खाऊँगा ना। तो जो खाऊँगा शब्द है वो पहले आ गया, मैं खाऊँगा ना खाना, और खाना शब्द बाद में चला गया। मतलब मैं खाऊँगा क्रिया को महत्व बता रहे हैं कि हाँ मैं आज खाने की क्रिया अभी करूँगा, मैं भोजन करूँगा। ऐसे ही यहाँ देखिए, जो शब्द पहले है वो महत्वपूर्ण हो जाता है और जो शब्द बाद में है वो हो गौण हो जाता है। जैसे तत् माम अवतु, वह मेरी सुरक्षा करे। तत् वक्तारम अवतु, परमेश्वर के बारे में जो बताते हैं, उसका जो व्याख्यान करते हैं, उसके जो वक्ता हैं, उनकी सुरक्षा हो। तो व्यक्ति का महत्व, किसकी सुरक्षा? मेरी और ब्रह्म के वक्ता की। और दूसरे वाक्य में अवतु माम अवतु वक्तारम, वहाँ अवतु शब्द पहले आ गया है, अर्थात सुरक्षा करे, अनिवार्य रूप से सुरक्षा हो। सुरक्षा एक आधार है हमारे जीवन का, सुरक्षा हमारी सबसे पहली आवश्यकता है, सुरक्षा हमारी सबसे पहली रिक्वायरमेंट है। तो इसलिए पहले वाक्य में अपने को महत्व दिया गया, तत् माम अवतु, और फिर कहा गया था अवतु माम, अरे सुरक्षा होनी चाहिए मेरी। ऐसे वक्ता के लिए तद वक्तारम अवतु, उस ब्रह्म के वक्ता की सुरक्षा हो, वक्ता महत्वपूर्ण है। और फिर कहा अवतु वक्तारम, अर्थात सुरक्षा हो वक्ता की। फिर कहा ओम शांति शांति शांति। तीन बार शांति शब्द का अर्थ है आधिभौतिक, आधिदैविक और आध्यात्मिक शांति। तीनों प्रकार की शांति हमारे जीवन में हो। आधिभौतिक, आधिदैविक, आध्यात्मिक क्या है ये आप अच्छे से जानते हैं। आधिभौतिक अर्थात जो प्राणियों से हमारे जीवन में दुख आता है वो दुख ना आए, उसे आधिभौतिक शांति कहते हैं। आधिदैविक शांति जो प्रकृति की शक्तियों से, जैसे अधिक वर्षा, अधिक सूखा, कहीं पर बाढ़ आ जाए, कहीं पर भूकंप आ जाए, इस तरह से आने वाली समस्याओं को आधि दैविक दुख कहा जाता है। ये आधिदैविक दुख भी जीवन में ना हो, ये भी शांति आए। और फिर का आध्यात्मिक अर्थात हम स्वयं अपने लिए जो दुख तैयार करते हैं, हम अपने मन को गलत विचारों में ले जाते हैं, गलत प्रवृत्तियों में ले जाते हैं, तो ये सारे दुख आध्यात्मिक दुख होते हैं। इन आध्यात्मिक दुखों से भी हम बचें, इसलिए तीन बार शांति शब्द का प्रयोग किया गया। और इसके बाद जो प्रकरण मूल प्रारंभ होता है तैत्तिरीय उपनिषद शिक्षावल्ली प्रथम अनुवाक में, तो वो पहले ही कहते हैं हमें क्या जानना है, क्या समझना है। ओम शिक्षाम व्याख्यास्यामः वर्णः स्वरः मात्रा बलम साम संतानः, ये सब कुछ सीखेंगे इत्युक्तः शिक्षाध्याय। बस यही शिक्षाध्याय। शिक्षाध्याय में क्या क्या सिखाएँगे ये कह रहे हैं वर्ण, वर्ण सीखने पड़ेंगे और हम बड़े वैज्ञानिक दृष्टिकोण से सीखेंगे वर्ण की वैज्ञानिकता क्या है। यूँ समझिए यहाँ से वर्णोच्चारण शिक्षा प्रारंभ हो गई आपकी। स्वरः, उसमें स्वरों का क्या महत्व है। मात्रा, मात्राओं का क्या महत्व है। बलम, उसमें लगने वाला सामर्थ्य कितना महत्वपूर्ण है। साम अर्थात उसमें लय कितनी महत्वपूर्ण है। संतान, संतान अर्थात जो ह्रस्व दीर्घ आदि जो उसकी उसका विस्तार है अक्षरों का, वो कितना महत्वपूर्ण है। ये सारी बातें इत्युक्तः शिक्षाध्याय, यही शिक्षाध्याय में कहा जाएगा, यही शिक्षाध्याय में सिखाया जाएगा। तो जो पहला ही शब्द लिखा वर्ण, हम वर्णों के बारे में सीखेंगे तो वर्णों की वैज्ञानिकता के बारे में सीखेंगे। हम सीखेंगे कि भाषा में वर्ण कितने होते हैं। हम सीखेंगे कि भाषा में महर्षि पाणिनि जी तिरसठ अक्षर बताते हैं, उन तिरसठ अक्षरों में क्या क्रम है। तो सबसे पहला क्रम है कि पहले पाँच अक्षर जिसे हम कंठ्य कहते हैं वो कंठ से बोलते हैं, क ख ग घ ङ। उसके बाद दूसरे पाँच वर्ण अक्षर तालु से बोलते हैं, च छ ज झ य। उसके बाद पाँच अक्षर मूर्धा से बोलते हैं, ट ठ ड ढ ण, फिर दांत से बोले जाते हैं त थ द ध न, फिर होंठ से बोले जाते हैं प फ ब भ म, और उसके बाद में अन्य अक्षर जो कि मिश्रित आदि हैं वो बोले जाते हैं। लेकिन ये पाँच के पाँच अक्षरों का पच्चीस का ग्रुप, यानी पाँच समूह, और हर समूह में पाँच अक्षर। कवर्ग पाँच अक्षर, चवर्ग पाँच अक्षर, टवर्ग पाँच अक्षर, तवर्ग पाँच अक्षर और प वर्ग पाँच अक्षर। क ख ग घ ङ ये पाँच अक्षर, ये बोलेंगे गले से, यानी जीभ गले को सकरा करके वहाँ से एकदम से ध्वनि को छोड़ती है। ध्वनि हमारे पेट से उठती, पेट से उठती ध्वनि गले पर रुक जाती है और यहाँ से एकदम से जब गला स्वर को, ध्वनि को छोड़ता है तो क ख ग घ ङ बनते हैं। जब उसी ध्वनि को थोड़ा और ऊपर लाकर तालू पर रोक दिया जाता है, गले से थोड़ा आगे, तब च छ ज झ ञ ये पाँच अक्षर बनते हैं। फिर उसी ध्वनि को जब आगे दांत से थोड़ा ऊपर जीभ लगा करके रोक दिया जाता है और बनते हैं ट ठ ड ढ ण, तो इन्हें मूर्धन्य कहा जाता है। फिर थोड़ा और आगे जीभ को दांत पर लगाकर, दांतों पर, और तब भीतर से आ रही ध्वनि को रोका जाता है और एकदम से छोड़ा जाता है, तो त थ द ध न ये पाँच अक्षर बनते हैं। और फिर उसी ध्वनि को जब होठों पर लाकर रोका जाता है और एकदम से छोड़ा जाता है तो प फ ब भ म ये पाँच अक्षर बनते हैं। क्रम है इनका। इससे पहले भी सबसे पहला अक्षर जो कि अ कहा गया, वो सारे अक्षरों का मूल है। अ, सारी ध्वनियाँ इसी अ ध्वनि से बनती हैं। अंदर से जो ध्वनि आ रही है वो अ ही है दरअसल। उस अ ध्वनि को जीभ के माध्यम से या होठों के माध्यम से स्वर को, उस ध्वनि को रोक करके और एकदम से एक नया आकार दिया जाता है, तो नए नए अक्षर बन जाते हैं। इसलिए आप देखेंगे हर अक्षर के बाद एक ध्वनि बोलती है अ, जैसे क, क के बाद अ बोल रहा है, ख के बाद अ बोल रहा है, प के बाद अ, य, हर अक्षर के बाद अ बोलेगा, क्योंकि अ एक मौलिक ध्वनि है। अ सब ध्वनियों का मूल है, जड़ है, आधार है। इसके बाद में ई, उ, र, ल, ये बहुत सारी स्वर बनते हैं। इनमें हमें ध्यान रखना है कि अ, ई, उ ये तीन मूल स्वर हैं। बादे बा, बाकी जो स्वर हैं वो इन्हीं से बाद में बने हैं। जैसे अ और ई को मिलाकर के ए बना, ऐ बना। अ और उ को मिलाकर के ओ, औ बना। तो मूल ध्वनियाँ हैं तीन, अ, ई और उ। इनसे बाकी सारी ध्वनियाँ बनी हैं। अ और ई को मिलाकर के ए आई बन गया, अ उ को मिलाकर के ओ औ बन गया। अब आप सोच रहे होंगे तो रिल री कहाँ से बना? अ और र को मिलाकर के री बना, क्योंकि री व्यंजनों में जो र आता है, र से रास्ता, उसी र का स्वर में परिवर्तित रूप है ऋ। यद्यपि ऋ स्वरों में मौलिक स्वर माना जाता है। फिर आगे ल जो आजकल प्रयोग में नहीं आता, वो ल का परिवर्तित रूप है, ल का ही व्यंजनात्मक रूप है। इसके बाद में चार अंतस्थ आते हैं, मतलब ये पाँच के पाँच कवर्ग, चवर्ग, टवर्ग, तवर्ग, पवर आने के, पवर्ग आने के बाद में चार अंतस्थ आते हैं, जिसमें य, र, ल, व है। अंतस्थ इनको इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये भीतर ही भी, भीतर बोलते हैं, ये बहुत तेज बाहर की ओर ध्वनि नहीं फेंकते। य, आपको लगेगा कि ध्वनि भीतर ही घूम रही है, पीछे की ओर जा रही है। अंतस्थ य, र, ल, व, यही भीतर गले में ही ध्वनि घूमती रहती है, इसलिए इसको अंतस्थ कहा जाता है इनको। फिर ऊष्म आते हैं, ऊष्म में तीनों श आ जाते हैं। सबसे पहले शांति वाला श, फिर षटकोण वाला श, फिर सड़क वाला स। शांति वाला श जीभ को तालू पर लगा करके बनता है। जीभ को जहाँ पर च बोला था वहीं पर जीभ लगानी है, जहाँ पर च बोला था तो च बोलते समय जीभ जहाँ लगती है वहीं पर जीभ लगाइए और श बोलिए, तालव्य शकार बन गया, जिसमें हम शांति शब्द का प्रयोग करते हैं। फिर जब हम ट बोलते हैं, ट बोलते समय हमारी जीभ की जो स्थिति रहती है ठीक वैसी की वैसी जीभ की स्थिति रखते हुए हमें श बोलना है। तो जीभ को वहीं लगाइए जहाँ ट बोलते हुए लगाया था। श, हल्का सा जीभ पीछे की ओर मुड़ेगी, जीभ का अगला सिरा, और बन जाएगा श। ये मूर्धन्य शकार कहलाता है, मूर्धन्य श, षटकोण वाला श। और फिर जहाँ पर त बोलते हुए जीभ लगाते हैं, त दांतों पर लगाते हैं, तो वहीं से हमें स बोलना है। स, ये सड़क वाला स हुआ जिसको हम दंत्य स बोलते हैं। दंत्य स जीभ को दांत पर लगाकर जो बोला जाता है। मूर्धन्य श जो मूर्धा पर लगाकर बोला जाता है, और तालव्य जो जीभ को तालु पर लगाकर बोला जाता है। ऐसे तीन अलग अलग श बन जाते हैं। तो ये मूल अक्षर हो गए स्वर और व्यंजन। इसके बाद में कुछ अयोगवाह भी हैं, कुछ मिश्रित अक्षर भी हैं, इन सब की चर्चा भी हम धीरे धीरे करेंगे। और इन सब में साम, संतान, इन सब का क्या महत्व होता है उसे भी हम देखेंगे, क्योंकि यहाँ केवल अक्षरों की बात नहीं है, यहाँ अक्षरों के साथ साथ उसकी मात्रा, उसका बल, साम, संतान, ये सब भी देखा जाता है। सबकी चर्चा करेंगे। और हाँ, तैत्तिरीय उपनिषद तो इसे और थोड़ा रोचक तरीके से समझाती है, वो तो इसे संसार से जोड़ करके बताती है। अथाधिलोकम पृथ्वी पूर्व रूपम द्यौर उत्तर रूपम आकाश संधि वायु संधानमिति अधिलोकम। वो बहुत उदाहरण देगी कि संसार की हर वस्तु में आपको अक्षर दिखाई देगा, हर वस्तु में आपको वर्णमाला दिखाई देगी। कैसे, वो आने वाली कक्षाओं में समझेंगे। अभी के लिए इतना ही।